बॉल्वो इंडिया ने नई जेनरेशन S60 से आखिरकार परदा हटा लिया है जिसे भारती ये बाजार में अगले साल लाउंच किया जाएगा कंपनी जनवरी 2021 में कार की बुकिंग शुरू करेगी और मार्च में इसे लाउंच किया जाएगा वेश्विक बजार में दो साल पहले ही S60 को लाउंच किया जा चुका है जिसे कई सारे बदलाव मिले हैं जिनमें चौड़ी ग्रिल, बदले हुए हेड लैंप्स, बदली हुई सिया कार की LED टेल लाइट्स और नए अलोई वील शामिल है कार को डीजल एंजन में पेश नहीं किया जाएगा ऐसे में 2021 S60 के साथ सिर्फ 2 लीटर कार 4 सिरिंडर पेट्रोल एंजन आएगा जो 160 BHP और 300 NM पैदा करता है वॉल्वो ने ये भी पुष्टी कर दी है के 2021 में ही देश में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी सेग्मेंट की वॉल्वो XC40 रीचार्ज को लाउंच किया जाएगा Honda Activa लगातार भारतिय दोपईया बजार में कई सालों से सबसे जादा बिकने वाला स्कूटर बना हुआ है कंपनी ने देश में स्कूटर की 20 साल की यात्रा की सफलता का जश्टिन मनाने के लिए Activa का Limited Edition लॉंच किया है Activa 6G के इस 20 मी Anniversary Edition के दो वेरेंट्स हैं Standard और Deluxe इनके एक शोरूंग कीमत कुरुग्राम हरियाना में 66,816 रूपई और 8,316 रूपई है इस अमाने मॉडल के मुकाबले 2,000 रूपई जादा है 20 मी वर्षगाड एडिशन Activa 60 बिलकुल नए मैट मैच्योर ब्राउन रंग में आया है जिसके साथ मेल खाती पिछली ग्रैब रेल दी गई है साथ ही एक चमकदार 20 मी वर्षगाड का लोगो और विशेश गोल्डन Activa लोगो भी है कंपनी ने इस स्कूटर के स्पेशल एडिशन में कोई तक्नी की बदलाव महीं किया है सड़क परिवहन और राजबाग मत्राले देश में पुरानी कारों, बाइक और स्कूटरों को रजिस्टर करने के लिए नियम तै कर रहा है गुरुवार को जारी हुई एक अधिसूशना के माध्यम से वे विंटेज मोटर वानों से संबंदित किंद्री मोटर वहन नियम 1989 में संशोधन के संबंद में लोगों से सुजाव मांग रहा है विचार विंटेज मोटर वानों की रेजिस्टरेशन पक्रिया को अपचारिक रूप देना है विंटेज मोटर वानों को उन वानों के रूप में परिबाशित किया जा सकता है जो दो पईया और चार पईया है और उनके पहले रेजिस्ट्रेशन की तारीख 50 साल से जादा पुरानी है कानून बनने के बाद संबंदित विंटेज वाहन को 10 अंकों के आलफा निमरिक नमबर दिये जाएंगे प्रस्ताफ के अनुसार रेजिस्ट्रेशन 10 साल के लिए वैद्ध होगा नए रेजिस्ट्रेशन के लिए 20,000 रुपए का शोग देना होगा और बाद में दुबारा रेजिस्ट्रेशन के लिए 500 रुपए चुकाने होंगे लेटेस्ट कार्ज और लेटेस्ट बाइक्स आपको हमारे इस चैनल पे मिलेंगी तो आप सब्सक्राइब करना ना भूलें